वीरू भाई, जैसे मैंने you know show की शुरुआत में कहा, व्हाट अ Match.
बिल्कुल, क्या मुकाबला था, मतलब किसी ने सोचा था? मैं तो 10 ओवर तक सोच रहा था यार कैसे कितनी जल्दी खत्म होगा, कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे। फोन पे लगा हुआ था, बीवी से बातें कर रहा था, बच्चों से बातें कर रहा था कि जल्दी से खत्म हो जाएगा। बट जैसे Match पलटा, मतलब मज़ा आ गया देखकर। एक समय ऐसा लगा कि गुजरात आराम से जीतेगा, फिर उनकी विकेटें गिरी तो लगा कि दिल्ली आराम से जीतेगी, बट फिर पार्टनरशिप हो गई और अंत में जब गया, जब नौके ने वो 3 यॉर्करें मारी, ऐसा लगा कि अब तो Match खत्म।
हाँ।
लेकिन 3 छक्के खाए, फिर तेवतिया ने 3 छक्के मारे, फिर गुजरात की तरफ Match चला गया। फिर सोच रहे थे कि यार ईशांत शर्मा शायद इतने सालों से नहीं डाली इस लोग में, क्या डाल पाएंगे नहीं डाल पाएंगे, रन कम है। अंत भला तो सब भला। दिल्ली ने फाइनल ईशांत शर्मा दिखाया कि एक्सपीरियंस कोई नाम की चीज़ होती है। तो इतने मैच में जो बाहर बैठे थे वो शायद खराब निर्णय था मैनेजमेंट का, और अब शायद सही किया है ईशांत शर्मा ने भी और मैनेजमेंट ने।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। और मनोज भाई, you know ईशांत शर्मा के बारे में डेफिनेटली बात करेंगे, लेकिन उसके पहले इनिंग्स प्रोग्रेशन एक बार देखते हैं। और, uh, you know हम कह सकते हैं कि एकदम रोलर कोस्टर था Match, तराजू पर बैठा हुआ था, समझ में नहीं आ रहा था कि, uh, you know किस, uh, किसके पक्ष में जाएगा, बट, uh, मतलब मजा आ गया Match देखकर।
मज़ा आ गया। और ये कमज़ोर दिल वालों लोग के लिए नहीं है IPL, क्योंकि जिस तरह की मैचेस चल रही है, लास्ट गेंद तक डिसाइडिंग फैक्टर हो जा रहा है, और जिस तरह की शुरुआत चाहिए थी, अ, अ, Delhi Capitals, अ, को, और उस तरह की शुरुआत दी।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल।
खलील अहमद, अ, बहुत दिन के बाद आए, वापस आए, पहले ओवर में ही विकेट चटकाए मेडन। उसके बाद, अ, आप देख ही सकते हैं 5 ओवर के अंदर ही 3 विकेट, अ, गिर, गिरा दिए पावर प्ले के अंदर। तो ये आंकड़ा, अ, हमेशा डिस्कस होता है टीम में, अ, कि पावर प्ले में अगर आप 3 विकेट ले चटका देते हो ना, तो अक्सर समय देखा गया कि टीम वहाँ से उभर के नहीं आ पाती। और किस तरह की बॉलिंग मिडिल ओवर्स में कुलदीप, अक्षर दोनों ने भी बहुत अच्छी बॉलिंग की, इनके साथ साथ मज़ा आ गया। ईशांत शर्मा की तो बॉलिंग की बहुत तारीफ करनी पड़ेगी, लेकिन ओवरऑल ये अच्छा लगा देख के कि बैक टू बैक 2 दिन कम scores डिफेंड हुए।
एक दिन था संडे का, 201 ने बनाए चेज हुए, फिर एक ने 213 बनाए वो चेज हुए, हाँ।
हाँ।
और एक था कल 127 रन डिफेंड हुए, और एक था आज 130 रन डिफेंड हुए। तो कहाँ 200 200 चेज हो रहे हैं, कहाँ 127 भी नहीं बन रहे हैं।
हाँ।
तो यही है cricket, एक दिन अप एक दिन डाउन है। मतलब cricket सबको लेवल कर देता है। सब सोचते थे यार ये तो आराम से बन जाए। हमने भी ये कहा था मेडी शो में कि 130 तो बड़े आराम से गुजरात बनाएगी, बैटिंग फॉर्म में है, बहुत बड़े तेवतिया हैं, मिलर हैं, राशिद हैं, हार्दिक पांड्या हैं, बट जब रन नहीं बनने होते तो फिर सब धरे के धरे रह जाते हैं।